वेल गाईस अगर आप अपने बेड पे, सोफा पे या काउच पे लगातार साथ आठ घंटे से काम कर रहे हैं तो भाई कॉंगाचलेशन्स बहुत मेंती हैं आप लेकिन थोड़े से केरलेस भी दोस्तों अगर आप ऐसा कर रहे हैं लेट लेट के काम कर रहे हैं यह चीज आपको अभी समझ नहीं आएगी यह चीज आपको जब समझ आएगी जब बहुत देर हो चुकी होगी और जब यह समझ आने वाली है बिलीव में दोस्तों यह चीज आपकी प्रोड़क्टिविटी को बहुत हांपर करेगी इसी वज़े से मैं आज की इस स्पेशल वीडियो लेकर आया हूँ दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ओफिस चेर्स के बारे में देखें अगर आप मुझे अपने आने वाले दो या ती मिनिट देंगे दोस्तों इन दो या तीन मिनिट के अंदर मैं आज आज आपको ओफिस चेर लेने का एक स्पर्ट बना दूँगा ये मेरा दोस्तों आपसे दावा है इतना ही नहीं मैं आज इस वीडियो के अंदर लेकर आया हूँ मेरी चुरेवी टॉप फाइफ बेश ओफिस चे दोस्तों आपके लिए डेफिनेटली एक काफी कमाल की परजेस बन सकती है वो भी आपकी नीड और रिक्वार्मेंट के हिसाब से तो चलिए फिर बिना किसी दिरी के लेट्स गेट स्टार रहे तो आई सबसे पहले दुस्तों बात करते हैं हम यहाँ पे टाइपस ओफ चेर्स के बारे में देखिए आपको मार्केट के अदर मेजिली तीन टाइप की चेर्स देखने को मिल जाएगी दोस्तों सबसे पहले होती है हमारी कॉण्फिरेंस चे और सिंपल चे देखिए दोस्तों कॉण्फिरेंस चे के अंदर आपको headrest, lumber support, armrest, adjustment जैसे सारे major features जो की बागी चेर्स के दोस्तों होते हैं वो इस कॉण्फिरेंस चे के अंदर देखने को नहीं मिलते दोस्तों इतने सारे features जो नहीं है इसका एक plus point ही है कि यह थोड़ी सी cheap हो जाती है थोड़ी आपको सस्ती पड़ती है तो देखिए I would only recommend you this chair first if you are low on budget second you want to use this chair for shorter duration दोस्तों अगर आप जावादेर बैट के काम नहीं करना चाहते अपने chair पे तो आप इसको definitely consider कर सकते हैं second type की chairs होती है हमारी executive chairs देखिए दोस्तों जितनी भी आपके executive chairs होती है firstly they are amazingly soft secondly they are absolutely comfortable और दोस्तों यह इतनी जादा comfortable होती है कि शायद अगर आप इस पर बैठेंगे तो आप थोड़ा सा sleepy feel कर सकते हैं आपको थोड़ी सी मींद आ सकती है तो please don't blame me for that देखिए दोस्तों यार रखिए कि जितनी भी आपकी chairs होती है इनका material आपको leather या आपको synthetic leather का देखने को मिल जाएगा but दोस्तों इनका मुझे एक ही drawback लगता है इन chairs का वो यह है कि इसके double cushion दोस्तों material पे कभी कबार heat trap हो जाती है and अगर आप इस chair को किसी ACWL room के अंदर लेके नहीं बैट रहे हैं दोस्तों हमारी economic chair which I am currently using right now दोस्तों इसको use करने के reasons मेरे पास बहुत सारे है पहला, it comes with amazing lumber support second, it comes with amazing headrest third, it gives me freedom to adjust my armrest या दोस्तों ये chair बहुत कमाल की है and दोस्तों अगरा आप इस chair को use करेंगे तो इसके advantages भी बहुत सारे है पहला, it is meant for sitting for longer period of time second, believe me guys, ये chair आपका posture बहुत अच्छे से correct करती है third, दोस्तों ये है कि अगर आप इस chair बहुत देर तक बैट के काम भी कर रहे है तो दोस्तों आपके जो shoulders पर थकान हो जाती है या आपके pelvic area पर थोना सा pressure feel होता है दोस्तों इस chair पर बहुत देर तक बैटने के बाद भी ऐसा बिलकुल भी नहीं होने वाला है दोस्तों इस chair का पहले एक drawback था कि ये थोड़ी सी expensive वह करती थी लेकिन दोस्तों अब ऐसा बिलकुल भी नहीं है और यह आप चीज जानेंगे बहुत जल्दी जब मैं आप को पर टॉप 5 की best की list दिखाऊंगा So guys, अब आप types of chairs के बारे में already सब को जान चुके हैं लेकिन अभी भी कुछ ऐसे points दोस्तों जो आपके लिए आना बेहर ज़रूरी है किसी भी chair को लेने से पहले आई इन के बारे में quickly जानते हैं Well guys, आपकी chair के अंदर कुछ basic features होने चीज़े Basic feature दोस्तों जैसे कि आपकी chair के अंदर अगर headrest है तो वो काफी कमाल की चीज़ है The chair should give you amazing lumber support और दोस्तों अब आपकी chair के अंदर armrest होड़े से adjust हो जाते हैं तो दोस्तों definitely वो chair आपके लिए काफी कमाल की बन जाएगी लेकिन दोस्तों ये दो features जो आपको अब बताने वाला हूँ ये काफी important है इन पे जरूर ध्यान दीजिए चाहे आप किसी भी type की chair ले रहे हो देखे दोस्तों अगर हम सबकी height है वो पहली बात तो बहुत different होती है तो देखे दोस्तों अगर आप एक chair ले रहे हैं तो सबकी height के साथ तो सबकी adjustment different होगी तो एक ऐसी chair लीजिए दोस्तों जिसकी height आप काफी साने से totally ऐसे adjust कर सकते है विरास दोस्तों आप कब तक ऐसे 90 degree के angle ले बैठे नहेंगे आपको थोड़ से muscle stretch करना पड़ेगा तो दोस्तों थोड़ सा relax करना पड़ेगा so the chair should go like this at least दोस्तो 135 degree 120 का bend आपको अपनी चे के अंदर एक हलका सा tail to दोस्तों अपनी चे के अंदर मिलना ही चाहिए विरास दोस्तों आप चाहें बिलकूँ straight बैठना तो आप इसको ऐसे lock करके पूरा ऐसे straight भी बैठ सकते हैं दोस्तों ये दोनों features बहुत इंपॉर्ण हैं इनको definitely याद रखिए देखें दोस्तों आपको अपनी चे के अंदर सीवल फीचर और कास्टर वील्स मिलना ही चाहिए दोस्तों सीवल फीचर जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर कैसे 360 डिगरी रोटेट कर पा रहा हूँ दोस्तों हम कहते है सीवेल फीचर और यह आपकी चेय के अंदर होना ही चाहिए विराइस अगर आपकी सीर के निचे काफी कमावी क्वालिटी के कास्टर वीज लगे हुए है बिलीव नी गाइस ये कास्टर वीज आपकी प्रोड़क्टिविटी नहांस करने में काफी आपकी हेल्प कर सकते है दोस्तों सिंपली आप अपनी चेय को स्लाइट करके किसी से भी बात कर सकते हैं आपको बार बार अपनी सीर से उठने की भी जरूत नहीं है तो गाइस देखिए ये दोनों का होना आपकी चेय के अंदर भी बहुत ज़़दे इंपोरेंट है इनको भी आप याद रखिए आप इतना सारा पैसा इंवेस्ट कर रहे हैं अपनी चेय पर जिस्ट मेक शूर इट तो बी मेड अप उफ वेरी ग्रेट और वेरी अमेजिंग मेटीरियल दोस्तो जो आपका पूरे जो चेयर का मेटीरियल होने वाला है वो जो उसकी बैक साइड है वो आपको मुश्टी मार्केट के अंदर मेश, फाब्रिक या वा दोस्तो लेदर की देखने को मिल जाएगी यू जस्ट हाब टू मेक शूर दोस्तो कि उसका मेटीरियल है कावी कमाल का होना चीए और उसके बैक साइड पे एर वेंटिलेशन डिफिनेटली होना चीए सेकेंड जो आपकी चेयर का लेग मेटीरियल होता है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्ण होता है आपको पांच साल की वारंटी भी मिलती है बट यू ज़्स नीड तो मेक शूर डाट आपको अपनी चेयर के अंदर अट लीस्ट मिनिमम लाग बेर मिनमम दोस्तों आपको एक साल की वारंटी अपनी चेयर की ऊपर मिलनी ही चाहिए विल गाईज अब आप ओफिस शेयर के बारे में बहुत कोछ जान चुके हैं चलिए अब क्विकली बढ़ते हैं मेरे टॉप फाइब की पैस्ट की लिस्ट की तरफ और राइट गाईज तो कमिंग एट फिफ पोजिशन वी हाफ वी थो कॉन फिंच ये दोस्तो इस शेयर का मेटीरियल आपको जिसकी बाक साइड है वो ब्रीथिबल मेश की मिल जाएगी विर्यास दोस्तो यहाँ पे जिसका फ्रेम मेटीरियल है वो आपको नाइलन का मिल जाएगा इट comes with molded foam seat metal और दोस्तो उसका जो base है वो आपका metal का देखने को मिल सकता है दोस्तो आपको इस चय के अंदर काफी कमाल की कास्ट सेар wheels मिलते हैं प्लस इट कमस बिद sea wheel feature अलसू लेकि दोस्तो आपको इस चे के अंदर ना ही Lumber Support, ना ही Head Rush और दोस्तो ना ही आपको यहाँ पे Arm Rush Adjustment मिल जाती है दोस्तो इसका आपको Arm Rush तो मिलते हैं लेकिन आप उन Arm Rush को Adjust नहीं कर सकते हैं विर्यास दोस्तो आप इस चे की Height को Definitely Adjust कर सकते हैं अपने Height के साथ से और सो यहाँ पे आपको इस चे के अंदर 120 डिगरी का तिल टिपी देखने को मिल जाएगा दोस्तो आपको इस चे पे मिल जाती है तीन साल की वाराटी और शे का प्राइस आपको मिल जाएगा दोस्तो 4,000 रूपीस के आस पास तोस्तो आप चाहें तोस्तो को बिलिगर को सकते हैं याद रहिए सबी चेर्स के बेस्ट बाइंक लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे दिशिशन बॉक्स के अंदर So coming at fourth position we have green sole ergonomic chair दिखे दुस्तो इजो पूरी चे का जो back side material है वो आपको breathable mesh का मिल जाएगा इसका frame material आपको नाइलन और glass fiber का देहने को मिल सकता है दुस्तो इट comes with molded foam sheet material and in fact आपको इसका जो base material है वो totally metal का देहने को मिल जाएगा This chair offers amazing cast of wheels और दुस्तो इहाँ पर आपको इस chair के अंदर civil feature भी देहने को मिल सकता है दुस्तो आपको इस chair के अंदर कमार की चीज़ यह है कि lumber support भी मिलता है और दुस्तो इस support को आप totally किसी lock के तुरू यहाँ पर adjust कर सकते हैं विरास दुस्तो आपको इस chair के अंदर बस इसका एक drawback है कि कोई headrest नहीं मिलता है पर दुस्तो आप यहाँ पर इसके armrest को भी totally अपने इसाब से adjust कर सकते हैं दुस्तो आप इस chair की height be adjust कर सकते हैं अपनी height case आप से दुस्तो जिन conference shares को फिलाल हम currently use कर रहे हैं firstly, they are conference come ergonomic shares दुस्तो वो share मैंने आपको इस लिए recommend नहीं करी हैं because first, they are quite expensive दुस्तो यह थोड़ी सी expensive है और आपका काम दुस्तो जो मैंने आपको भी recommend करी हैं दोनों shares इस से कापके सामें से निकल सकते हैं दुस्तो फिर भी, अगर आप हमारी use की वी cheer को इस्तमार करना चाहते हैं उसको खहितना चाहते हैं दुस्तो तो उसका मैंने link नीचे mention किया हुआ है description box में आप चाहें दुस्तो उसको वाँ से check out कर सकते हैं दुस्तो अगर आपको वाई top 5 की best की list में कोई भी cheer पसंदाती है आप उसको simply buy कर सकते हैं अगर आप नीचे जाएंगे दुस्तो तो description box में उधर आपको सभी cheers के best bank link मिल जाएंगे अगर आप उन links पे click करके उन cheers को buy करते हैं तो पहली चीज़ तो ये कि आपको एक पैसा भी एक शापे नहीं करना पड़ेगा दूसरी चीज़ ये कि आप कैसा करने से हमारी और मार चानल की बहुत अधा financialry help हो जाती है देखें दोस्तों आपके लिए किसी भी type का sponsored content नहीं लेके आते हैं ये चानल सिर्फ और सिर्फ आप लोग के प्यार की वज़े से ही चलता है विल दाट बिंग सेट वापस बढ़ते हैं टॉप 5 section की तरह देखें आप में से बहुत साही लोग है दोस्तों जिनकी requirements शायद एक executive chair की भी हो सकती है दोस्तों इसी वज़े से मैंने अपनी list के अंदर एक executive chair को भी रखा है So up next we have Kepler executive chair दोस्तों इस chair का जब material है वो आपको premium PU leather का बिल जाएगा plus it is a triple layered cushioned chair दोस्तों यहाँ पर आपको शे के अंदर cushion padded seat मिलती है plus it comes with cushion padded armrest as well दोस्तों यह एक rocking and reclining chair है दोस्तों आपको शे के अंदर काफी कमाल की caster wheels मिलते हैं plus it comes with sea wheel feature as well दोस्तों आपको शे के अंदर lumber support मिल जाएगा but आपको शे के अंदर कोई asset specific headrest नहीं मिलता है दोस्तों आपको शे के अंदर cushion armrest मिल जाएगा जो की adjustable नहीं है दोस्तों याद रखी कि आप शे की height totally adjust कर सकते हैं plus आपको शे के अंदर 135 degree का tilt adjustment देहने को मिल जाएगा दोस्तों केपला की तरफ से आपको मिल जाती है शे के ऊपर एक साल की वारंटी और शे का प्राइस तो आपको मिल जाएगा 8500 रुपीस के असपास तो आप चाहें तुसको बड़ी को check out कर सकते हैं so coming at second position we have office icon economic chair which I am currently using right now believe me guys ये chair Amazon पे highly underrated है and guys this is the right time to grab it foam का मिल जाएगा and both of them are highly air ventilated and guys believe me आपको यहाँ पे उसका frame material है वो काफी strong and sturdy aluminium and nylon का भी मिल जाएगा दोस्तों यहाँ पे इस chair के जो base material है आपको metal का देखने को मिल सकता है plus this chair offers amazing caster wheels and दोस्तों यहाँ पे आपको का भी कमाल का sea wheel feature भी मिल जाता है दोस्तों यहाँ पे आप इसके 9 minutes से इसके totally lumber support को अपने साब से adjust कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको इस chair के अंदर जोसका headrest है वो भी adjustable मिल जाएगा प्रहाँ दोस्तों याद रखिए कि आप इसके armrest को भी totally adjust कर सकते हैं जैसे कि आप अपनी stream पे देख रहे हैं प्रहाँ दोस्तों आप इस chair की hybridize कर सकते हैं और आपको इस chair के अंदर 135 degree का tilt भी मिल जाएगा दोस्तों इस chair पे आपको office की तरफ से मिल जाती है एक साल की warranty उसका price दोस्तों आपको मिल जाएगा सिरफ और सिरफ 7,500 रुपीज के आसपास तो आप चाहें दोसको बिल्कुर check-out कर सकते हैं So coming at first position we have JD9 ergonomics here दोस्तों यह में लिश्ट में first position पे क्यों है और मैं इसको क्यों खुद use नहीं करता आई इसके बारे में जानते हैं देखें दोस्तों यहाँ पे इस chair का जो material है जाने कि उसकी back side दोस्तों वो आपको breathable mesh की मिल जाएगी दोस्तों इसका frame material आपको ultra strong niang का मिल जाएगा plus it also includes glass fiber दोस्तों याद रखी कि आपको इस chair का seat material है वो molded foam का मिल जाएगा which is highly air ventilated दोस्तों इस पूरे chair का base material है वो आपको surprisingly steel का मिल जाएगा दोस्तों और दोस्तों इसका steel material है वो आपकी chair की durability के लिए काफी कमाल की चीज होने वाली है that's for sure देगे दोस्तों आपको इस chair के अंदर काफी कमाल की caster wheels ही मिलते हैं plus it comes with sea wheel feature as well दोस्तों यहाँ पे आपको जो कमाल का लंबर support मिलता है दोस्तों इसी वेज़े से मैंने इसको अपनी list के अंदर first position पे रखा है देखे दोस्तों अगर आप किसी भी type के back pain को face करते हैं यानिकि major back pain issues face करते दोस्तों जो कि मैं नहीं करता तो देखे दोस्तों तो यह chair definitely आपकी लिए एक best choice है अब चाहे दोस्तों आपका upper back हो या फिर हो lower back दोस्तों यह chair आपके posture को बिल्कुल correct करेगी और दोस्तों आपकी किसी भी type के back pain से deal करने में आपकी बहुत अच्छे समन्दक करेगी दोस्तों यह chair बहुत ही ज़्यादा जिसे कहते है scientifically prepared है and that is the reason why I don't use it प्रस दोस्तों यह थोड़ी से expensive भी है पर दोस्तों आपको तूटली adjustable मिल जाएगा दोस्तों इस जो armrest है वो भी आपको adjustable मिल जाते है दोस्तों आपको इस chair के अंदर 140 degree का tilt adjustment भी मिल जाएगा दोस्तों JT9 की तरफ से आपको मिल जाती है इस chair के उपर एक साल की warranty और इस chair का price आपको मिल जाएगा 16,000 रुपीस के आसपास तो आप चाहें तो इसको बिलकुल check out कर सकते हैं याद है कि दोस्तों सभी chairs के वेश्वाइंक लिंग आपको नीजे मिल जाएगे इस इन बॉक्स के अंदर तो गाइस ये थी आज की माई top 5 best office chairs I hope दोस्तों आपको माई ये वीडियो पसंद आई होगे अगर पसंद आती है तो दोस्तों याद से इस वीडियो को लाइक कर देना और आप चाहें दोस्तों इसको पूरे family और friends के साथ share भी कर सकते हैं और दोस्तों उनके back pain को बगाने में उनकी help भी कर सकते हैं बैस देखी दोस्तों कोई भी doubt ये वीडियो आपके दिमाग में फिर भी रजाते हैं तो आप मुझे ये चीज आके comment section में पूछी दोस्तों कि मैं आप एक और reply करना बिर्कूल भी नहीं भूलता चलिए फिर मैं साहिज मिलूँगा आप से लिए वीडियो में कि मैं पूलता हैं